जय हिंद साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका अपने परिवार में। आज एक और शख्सियत जिन्होंने आरएस में सफलता पाई है, मेरे साथ हैं Lilawati Choudhari जी, जिन्होंने हाल ही में RAS 2021 में सफलता अर्जित की है और उनका चयन हुआ है इंस्पेक्टर पद पर। तो उनकी जो जर्नी है वो क्या रही है और कैसे उन्होंने इस मुकाम को हासिल किया उसके बारे में जानेंगे। और खास बात कि इनकी जो शादी है वो बचपन में हुई और बचपन में शादी होने के बाद हम देखते हैं कि लोग बहाना बनाते हैं, वो तो आज यंगेस्ट शादी करने के बाद भी बना रहे हैं कि मेरी शादी हो गई, पढ़ाई के लिए टाइम नहीं मिलता है। बाल विवाह हुआ और उसके बाद में इनके माता-पिता ने, इनके पति ने और इनके जो ससुराल वाले हैं उनके द्वारा जो इनको मोटिवेट किया गया या इनकी जो सहायता की गई, जिसकी बदौलत आज ये इस मुकाम पर है। और मैं खास बात बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा इनके पति को जो मेरे ही साथी हैं, राजस्थान पुलिस का एक अभिन्न अंग है। अभी उन्होंने राम प्रकाश जी ने जो एसपी ऑफिस जयपुर में कार्यरत हैं, गोपालपुरा बाईपास में जो आग लगी थी एक शोरूम में, वहां पर 25 लोगों की जान बचाई और आज उनकी धर्मपत्नी जी हमारे साथ हैं लीलावती जी, और इनको इंस्पेक्टर का पद मिला है। तो जानते हैं कि इन्होंने सफलता कैसे अर्जित की और कैसे इन्होंने पढ़ाई की। तो लीलावती जी, आप अपनी बातें जो है इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर इन युवाओं के साथ रखें।
हाँ, thank you sir कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं बच्चों को मोटिवेट करूं। अ, जो भी ये मेरी जर्नी जो स्टार्ट हुई है ये अ, 2018 में जब मेरी जॉब लगी थी उसके बाद मेरी आरएस की जर्नी स्टार्ट हुई है। उससे पहले मेरा टारगेट था कि मैं आरएस की तैयारी करूं, बट उससे पहले मुझे एक बैकअप के तौर पर एक जॉब चाहिए थी, तो मैंने अ, दूसरी जॉब का ट्राई किया। और <clears throat> मेरी जी, मेरी 2018 में सचिवालय में जॉब लगी।
पहले आप सचिवालय में थे।
तो अ, इससे पहले मेरे माता पिता ने, मेरे ससुराल वालों ने, सब ने मेरे को मोटिवेट किया कि अ, तुम्हें आरएस का ही करना है और मेरे मन में भी ये एक अ, प्रबल इच्छा थी कि मैं आरएस की तैयारी करूं। और <clears throat> 2018 में जॉब लगने के बाद फिर मैंने सोचा कि मुझे आरएस की तैयारी करनी चाहिए और उसके बाद फिर मैंने कोचिंग ज्वाइन करी। तो मैं 2019 के एंड में मैंने स्प्रिंग बोर्ड ज्वाइन करी थी और वहाँ जॉब के साथ ही मैंने तैयारी करी। <clears throat> अ, मतलब सुबह 2-3 घंटे ऑफलाइन क्लास लेने के बाद फिर मुझे ऑफिस जाना होता था, तो मैं 20 किलोमीटर की यात्रा करके स्कूटी से, उसके बाद मैं पहले कोचिंग जाती, फिर मैं 9 साढ़े नौ बजे ऑफिस जाती और उसके बाद फिर शाम को जैसे द- 6 बजे ऑफिस से फ्री होने के बाद मैं 6 बजे के बाद जो भी टाइम मिलता टाइम निकाल के और फिर स्टडी करती। इस प्रकार मैंने अपनी तैयारी कंटिन्यू रखी और जब 2021 का जो मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था, जी, अ, तो इसमें मैंने अ, जो तैयारी करी उसका मुझे परिणाम भी मिला और मैंने 598 रैंक हासिल करी।
ये आपका पहला ही प्रयास बहुत।
और <clears throat> मैं युवाओं को यही कहना चाहूँगी कि आ, कुछ भी ना करने के बहाने हज़ारों मिल जाएंगे, बट कुछ करने का एक ही कारण हो सकता है कि हमें सफल होना है। तो आ, मैं यही कहना चाहूँगी कि सब कंटिन्यूटी इसमें बहुत ज़रूरी है कि लगातार अध्ययन करते रहें। टाइम किसी को मिलता नहीं है, टाइम निकालना पड़ता है, चुराना पड़ता है। और मेरा जैसा कि बाल विवाह हुआ था, बट फिर भी मैंने सारी चीज़ों को मैनेज करते हुए टाइम निकाला पढ़ाई के लिए और इसका रिज़ल्ट आप सबके सामने है।
आपका गांव कौन सा है, आप बताना चाहेंगे कि मैं उस से हूँ?
आ, मैंने ग्रामीण आ, मेरा गांव यहीं जयपुर में ही, सिटी से 20 किलोमीटर दूर है। मेरी स्कूली शिक्षा भी ग्रामीण परिवेश में ही हुई है और उसके बाद कॉलेज मैंने परिष्कार से किया है और कॉलेज करने के बाद फिर मैंने कंपटीशन की तैयारी करी और बैकअप के तौर पर मैंने एक जॉब, तो मैं अभी यूडीसी हूँ सचिवालय में। और उसके बाद फिर मैंने ये दो हज़ार इक्कीस में मेरी ये हम्म।
आरएस क्वालिफाई किया। आपको ये लगता है क्या कि जो विद्यार्थी हैं कुछ बहाना बनाते हैं कि हमें अंग्रेजी नहीं आती है, हमें हिंदी नहीं आती है, तो उसमें से कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि मुझे इंग्लिश नहीं आती है, क्या मैं आरएस जो है बन पाऊंगा, या आरएस बनने के लिए तो पाँच छः साल लगाने पड़ेंगे, आरएस में तो दस दस साल वाले ही घर पर बैठे हुए हैं, उनका अभी तक चयन नहीं हुआ। इसके लिए एक प्री प्लान होना होता है कि सबसे पहले सिलेबस को तैयार करें, उसके बाद वह माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें पढ़ें, प्री के लिए कितना पढ़ना है, मेंस के लिए कितना समय मिलता है, क्या पहले प्री से पहले ही मेंस की तैयारी रखें, और उसके बाद जो इंटरव्यू होता है उसमें क्या क्या सवालात पूछे जा सकते हैं, जो आपसे पूछे गए इंटरव्यू में कुछ ऐसे खास सवाल जो ऐसा लगे कि हाँ उन्होंने आपको भी थोड़ा सा सोचने पर मजबूर किया हो, और वो भी आप इनके साथ रखें।
आरएस की तैयारी के लिए सबसे पहले तो सिलेबस के जो भी पॉइंट्स हैं, पॉइंट टू पॉइंट तैयारी करनी ज़रूरी है। सबका पढ़ने का तरीका अलग हो सकता है, जैसे कोई सेल्फ स्टडी में ज़्यादा बिलीव रखता है तो किसी को क्लासेस की ज़रूरत पड़ती है कि किसी भी कोचिंग के थ्रू या फिर ऑनलाइन क्लासों के माध्यम से वो तैयारी करें। तो वो बच्चों की जो भी प्रवृत्ति है उसके हिसाब से वो खुद चूज़ करेंगे कि ये सिलेबस है और इसको मुझे किस तरीके से करना है, सेल्फ स्टडी या फिर कोचिंग। और उसके बाद फिर जो भी अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो टाइम मैनेजमेंट इसमें बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टाइम कब इधर से उधर वेस्ट होता है अपन को पता नहीं चलता है। तो इस वजह से टाइम मैनेजमेंट के टाइम मैनेजमेंट करते हुए और अगर सिलेबस को डेली बेसिस पे टारगेट हो, मंथली बेसिस पे टारगेट हो, तो ज़्यादा इजीली कवर किया जा सकता है। और उसके अलावा जैसे कहते हैं कि इंग्लिश बहुत बड़ा हवा है, तो लाइफ में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। मैं स्वयं ग्रामीण परिवेश से हूँ तो मेरा इतना बहुत अच्छी इंग्लिश नहीं है, बट फिर भी मैंने कोशिश करी, जहाँ से मुझे लगा कि मैं यहाँ से सीख सकती हूँ, मैंने वहाँ से ग्रामर के लिए, कंपोजिशन के लिए क्लासेस ली, ऑनलाइन प्रैक्टिस मैंने खूब करी, तो मेरी जो इंग्लिश है वो काफ़ी अच्छी भी हो गई।
और ये सिर्फ एक हवा है कि इंग्लिश इंग्लिश अगर इंसान अगर यदि यदि विद्यार्थी लगातार प्रैक्टिस करे और अगर सोचे कि नहीं मुझे सीखना है, सीखने की ललक हो, तो कुछ भी टफ नहीं होता। और इसके अलावा मेंस है तो मैंने फाउंडेशन की तैयारी करी थी कि जैसे कि प्री और मेंस दोनों का मैंने कंबाइंड स्प्रिंग बोर्ड से मैंने कोचिंग करी तो मैंने दोनों का कंबाइंड ही किया, तो उसमें मैंने आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करी और फाउंडेशन में प्री मेंस के हिसाब से दोनों के हिसाब से होता है। और फिर जैसे ही प्री आया तो मैंने दो महीने प्री का पढ़ा, फिर उसके बाद मेंस में हमें साढ़े तीन महीने मिले, तो साढ़े तीन महीने में मैंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी। उसके अलावा जो डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना, और अमूमन बच्चे फोर्थ पेपर को अवॉइड कर देते हैं, तो फोर्थ पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। उसमें डेली प्रैक्टिस ज़रूरी होती है। ऐसा नहीं कि पंद्रह दिन बाद अगर अपन पढ़ें तो फिर उसमें आ, मतलब याद नहीं रहता इतना, क्योंकि ग्रामर पार्ट को डेली बेसिस पे रिवाइज करना ज़रूरी होता है। तो फोर्थ पेपर का डेली बेसिस पे रिवीजन का टारगेट फिक्स रखें, और दूसरा सब्जेक्ट है उसका भी जैसे डेली बेसिस पे या तो एक या दो सब्जेक्ट जो भी अगर बच्चे पढ़ पा रहे हैं उस हिसाब से टारगेट रखें। और फिर मैंने उसके डेली डेली बेसिस पे मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, ग्रामर की बार बार रिवीजन, और उसके बाद जो भी सब्जेक्ट है उनका बार बार जो भी प्रैक्टिस करना है। इसके अलावा जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनसे जो क्वेश्चंस का ट्रेंड है उनका पता चल जाता है कि किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, इस पोर्शन से इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अगर ये क्वेश्चन आता है तो इसका आंसर कैसे लिखा जा सकता है। कुछ कीवर्ड्स होते हैं जैसे कि समीक्षा या विश्लेषण, तो इन इन टर्म को समझना होता है। तो मेरे लिए थोड़ा चैलेंजिंग था ये, क्योंकि मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, बट फिर भी मैंने जैसे डिस्कशन करके या फिर टीचर से पूछ के मैंने अपनी ये चीज़ इम्प्रूव की।
अच्छा, मैं जैसा जानता हूँ कि अभी आप आरएस मेंस दोबारा लिख रहे हैं, तो अभी आपका क्या टारगेट है?
जी सर।
आप आरएस मेंस में आपका एसडीएम बनने का सपना है या आरपीएस बनने का सपना है? अभी आपका क्या सपना है कि इस बार जो है आरएस के अंदर मैं और अच्छी रैंक लेकर आऊं ताकि मैं एसडीएम या आरपीएस में से आप क्या चुनना चाहेंगे?
Uh, मेरा टारगेट एसडीएम का ही है और इस वाली में भी यही था, बट मेरी कुछ कमियां रही थी जिस वजह से मेरी रैंक इतनी पीछे आई। और मैंने जो एनालिसिस किया मेरी कॉपीज़ को, तो उसमें मुझे लगा कि जो मेरे सबसे बड़ा ड्रॉबैक था वो था प्रेजेंटेशन का। अगर मैंने जो वो लिख जो मैंने कॉपीज़ में लिखा है, अगर मैंने उनको अच्छे से प्रेजेंट किया होता तो हो सकता मेरी रैंक और भी अच्छी होती। बट वो एक पास्ट था, मैंने उससे सीखा है, अनुभव लिया है और मैं उसमें लगातार इम्प्रूवमेंट कर रही हूँ। और अभी जो नेक्स्ट जो 2023 है, इस मेंस के लिए मैं अच्छे से स्ट्रेटेजिकली तैयारी कर रही हूँ।
अभी कुछ जैसे लड़कियाँ हैं उनमें अमूमन ये कई बार देखा है मैंने कि लड़कियों में ये रहता है कि पेपर के पास आते ही तनाव फील होने लगता है, वो घबराने लग जाती है। तब आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ कि जब आपका कोई इंटरव्यू था, आप घबरा रहे हो, तब आपको किसी ने सबसे ज़्यादा मोटिवेट किया हो और उस समय जो है आपके लिए वो बिल्कुल लकी साबित हुआ हो कि एन वक्त पर आपको परीक्षा से पहले इतना प्रिपेयर कर दिया गया कि आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है? क्योंकि वैसे तो जैसे आपने कहा कि जीवन की बहुत सारी चुनौतियाँ आपने स्वीकार की है, 20 किलोमीटर आना, 20 किलोमीटर जाना, और पति पुलिस में है तो उनके जो ड्यूटी है वो कभी नाइट में कभी दिन में, और फिर ससुराल है तो ससुराल को भी संभालना, फिर अपना पीहर है उसे भी संभालना, और उसके साथ सचिवालय की जॉब भी करना, और उसके बाद पढ़ाई करना। तो मैं ये मान सकता हूँ कि आप जैसे वो कहते हैं शक्तिमान जो होता है वो सब कार्य कर लेता है। तो मुझे तो वही फील आ रही है कि आप में वो, या तो आपके पास वो सकलक बुम बुम वाली जो अरे पेन था जिससे आपने जो कुछ लिखा वो सही होता गया, या फिर आपके पास में अद्भुत शक्तिमान जैसी शक्तियाँ थी जो आपने ये सब कुछ सहन किया। और आज बहुत सारे ऐसी जो लड़कियाँ हैं जो तैयारी करते समय घबरा जाती है और बहाने भी बहुत सारे बना सकते हैं हम कि हाँ मेरे इस बार घर में शादी हो गई थी, मैं बीमार हो गई थी, या मेरी शादी हो गई, ऐसे कई कई बहाने होंगे। हमारे घर में जो है अरे नया मकान बन रहा था, या फिर परिवार में किसी की मौत हो गई, ऐसे जो बहाने हैं, जो बहाने भी हो सकते हैं और यथार्थ सत्य भी हो सकता है किसी के साथ। मैं ऐसा नहीं कहता, क्या पता किसी में वास्तविक ये घटना भी रही हो, या कोई ये कहे कि मैं बिल्कुल गरीब परिवार से हूं, मैं यहां तक नहीं पहुँच सकता। उन लड़कियों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे? अंतिम शब्दों में आप उनके कहें ताकि वो भी आगे बढ़ें और समाज को एक अच्छा संदेश दें कि राष्ट्रपति पद पर जब नारी स्थापित है तो फिर हमारे इस राजस्थान की प्रतियोगी परीक्षा में तैयारी करने वालों में वो पीछे क्यों रह रही है?
सर सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि बाधाएँ आती हैं और सफलता में बाधा ना आए तो उस सफलता का मज़ा ही नहीं है। आ, ये अगर इन बाधाओं की बात करें तो मेरा जब मेंस था जो पहले फरवरी में डिसाइड था, तो बीस इक्कीस फरवरी के आसपास मेंस था, तो मेरे दादा ससुर की डेथ हो गई थी पाँच फरवरी को। तो ये एक चैलेंजिंग था कि मुझे वहाँ पर एक मैं ससुराल में जब मेरे दादा ससुर की डेथ हुई तो मेरा वहाँ उपस्थित होना और एक तरह से धक्का लगा कि हमारे घर का एक मेंबर कम हो गया। तो ये सब चीज़ें मैंने फेस करी, बट मैंने वहाँ पर खुद को संभाला, मेरे ससुराल वालों ने मेरा सपोर्ट किया। तो तीन चार दिन बाद मुझे उन्होंने वापस जयपुर मतलब जहाँ मैं रह रही हूँ रेंट पे, वहाँ पर भेज दिया कि आप अपनी पढ़ाई चालू रखिए। और आप मतलब तीन चार दिन तक मैं बहुत डिस्टर्ब रही, बट फिर भी जैसे फिर वापस मैं जयपुर आई, फिर जो भी वहाँ पर रीति रिवाज में मुझे शामिल होना था तो मैं वापस वहाँ गई और बीच बीच में मेरे को वहाँ काफ़ी बार जाना पड़ा। तो ये सब समस्या मतलब एक तरह से जो चैलेंजेस है ये सबकी लाइफ में आते हैं और इन चैलेंजेस को फेस करते हुए अगर आप अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हो तो इस इस हिसाब से आपको सफलता से कोई नहीं रोक सकता है। और दूसरी चीज़ है कि जो लड़कियाँ हैं तो कई कईयों के साथ रहता है, चैलेंजेस बहुत रहते हैं, कईयों के लिए बहाने रहते हैं, लेकिन इन सब के पीछे अगर कोई एक चीज़ है तो वो है विल पावर. अगर विल पावर है तो कोई भी समस्या बड़ी नहीं है, कोई भी परिस्थिति बड़ी नहीं है, कोई भी पृष्ठभूमि बड़ी नहीं है। सब अगर अगर दृढ़ इच्छा शक्ति हो तो सारी परिस्थितियों को काबू में किया जा सकता है। सबको मैं यही कहना चाहूंगी कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
ठीक है, और सपना जी के लिए कुछ कहोगे आप?
हाँ, सपना आ, मेरी फ्रेंड है और हम साथ में तैयारी कर रहे हैं और इस आरएस में हम दोनों का ही अलाइड सर्विसेज में चयन हुआ है और उसका मेरे आ, मेरे लिए काफ़ी सपोर्ट रहा है। एक दूसरे से डिस्कशन करना, मुझे आ, कभी जैसे मैं डिमोरलाइज होती हूँ तो वो मोटिवेट करती है, या फिर अगर वो डिमोरलाइज होती है तो मैं मोटिवेट करती हूँ। तो एक दूसरे को डिस्कस करते हुए, मोटिवेट करते हुए हमारी पढ़ाई अच्छी चल रही है।
मेरी ओर से और इस यूट्यूब परिवार की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं कि अगला जो मेंस का रिजल्ट आए और उसमें आपका जो चयन है एसडीएम के पद के साथ हो, और फिर हम एक बार फिर से लाइव आए और इन विद्यार्थियों को फिर से मोटिवेट करें। धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए और मेरी ओर से शुभकामनाएं और इन सभी विद्यार्थियों के उज्जवल भविष्य की कामना के साथ धन्यवाद।